नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड, चैनल पर पहली बार पधारे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स आपको पता है कि चैनल के द्वारा आपको रोजाना आंगनवाड़ी से संबंधित होम गार्ड्स और शिक्षा विभाग से जुड़ी लेटेस्ट खबरों की अपडेट आपको मिलती रहती हैं। भले ही आप भारत के किसी भी राज्य से बिलोंग करते हो, आपको अपने स्टेट से जुड़ी प्रत्येक आंगनवाड़ी से संबंधित जो दैनिक समाचारों की अपडेट होती हैं वो आपको इस दैनिक समाचारों की वीडियो में आपको रोजाना मिलती रहती है। तो फ्रेंड्स, आज हो चुकी है छब्बीस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस। आज की जो प्रमुख आंगनवाड़ी आशा वर्करों से जुड़ी मुख्य खबरों की अपडेट है वो आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। तो प्लीज़ दोस्तों बिना स्किप के इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। और साथ ही आप देख सकते हो इस वीडियो के थंबनेल में कि सरकारी टीचर्स जितना मिलेगा मानदेय, मानदेय में बम्पर बढ़ोतरी, यानी कि प्री प्राइमरी स्कूल में तब्दील होंगे आंगनबाड़ी केंद्र। अब आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं व सहायिकाओं का मानदेय बढ़ेगा, अब मिलेगा सरकारी टीचर जितना वेतन। और दोस्तों तीन साल के बच्चों को भी मिलेगा इस प्री प्राइमरी स्कूल यानी कि आंगनबाड़ी केंद्र में। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना कोई टाइम वेस्ट के इस वीडियो को शुरू करते हैं और जान लीजिए पूरी अपडेट। आप देख सकते हो सबसे पहली खबर जागरण ऑनलाइन न्यूज़पेपर है, उसी के माध्यम से मैं मिली है। आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं से उगाही होगी कार्रवाई। जागरण से दोस्तों ये खबर मिली है और हाथरस से ये खबर निकल के आई है कि शहरी क्षेत्र के आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं से अलग अलग वजहों से अवैध उगाही का मामला सामने आया है। डी एम की गोपनीयता जांच में इसकी पुष्टि हुई है। डी एम ने इस मामले में कार्रवाई के लिए शासन को पत्र भी लिखा है। करीब एक सप्ताह पहले जिलाधिकारी प्रवीण कुमार लक्षकार को फोन पर किसी ने शिकायत की। इसमें बताया था कि शहरी क्षेत्र की आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं से फीडिंग, फील्ड वर्क बुक और पुष्टाहार आदि के नाम पर वसूली की जा रही है। ये वसूली अधिकारियों की ओर से बताते हुए की जा रही है और डी एम ने इस मामले को गंभीरता से लिया और उन्होंने पूरे मामले की गोपनीयता की जांच की और जांच में यह शिकायत सही पाई गई और जांच आखिया के आधार पर डी एम ने विभाग की सुपरवाइजर और सी डी पी ओ को दोषी पाया गया है। जिलाधिकारी ने बताया कि जांच में उगाही करने की बात सही पाई गई है और इस मामले में कार्रवाई के लिए बाल एवं पुष्टाहार निदेशक लखनऊ को लिख दिया गया है और शासन को रिपोर्ट भी भेज दी गई है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो बहुत ही बड़ी खबर निकल के आई है हाथरस से कि हाथरस में आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं से जो भी कार्य करवाने के लिए, यानी जो आप देख सकते हो कि फील्ड फीडिंग, फील्ड बुक और पुष्टाहार आदि के नाम पर वसूली की जा रही थी, उनके खिलाफ अब होगी शिकायत और उनकी कार्रवाई की जाएंगी। और नेक्स्ट खबर आप देख सकते हो कि आठ स्लिप के साथ पकड़ी आशा वर्कर। ये खबर चौबीस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस की फ्रेंड्स ये खबर है। लेकिन दोस्तों आपको पता है कि हमारा चैनल आंगनवाड़ी से जुड़ा हुआ है, इसीलिए आपको प्रत्येक खबर देना हमारा बहुत ही बड़ा कर्तव्य है। ये सिविल पानीपत से दोस्तों खबर निकल के आई है हरियाणा के कि सिविल अस्पताल के रजिस्ट्रेशन केंद्र से सुबह ओ पी डी इंचार्ज ने एक आशा वर्कर को आठ स्लिप के साथ पकड़ा है।
इसके बाद आशा वर्कर को चेतावनी देकर छोड़ दिया गया। और बता दें कि बुधवार को सुबह साढ़े नौ बजे रजिस्ट्रेशन केंद्र के बाहर अधिक भीड़ लगी हुई थी, तो एक आशा वर्कर अपनी ओहदे का फ़ायदा उठाकर रजिस्ट्रेशन केंद्र के अंदर घुस गई और अपनी स्लिप बनवाने लगी। जब स्लिप बनवाते हुए उन्हें अधिक देर हो गई, तब केंद्र के बाहर स्लिप के आधार लाइन में लगे हुए मरीजों ने शोर मचाना शुरू कर दिया और शोर सुनकर ओ पी डी इंचार्ज मौके पर पहुंची और केंद्र के अंदर कोई आशा वर्कर को मौके पर पकड़ा और उसके बाद उसकी तलाशी ली गई तो उसके बैग से एक एक करके कुल आठ स्लिप बरामद की गई है। और नेक्स्ट खबर आप देख सकते हो, तीन हज़ार आठ सौ अठारह आंगनवाड़ी केंद्र को मिलेंगे जी पी एस से लैस मोबाइल, सेविका को दी जाएंगी ट्रेनिंग। दोस्तों बहुत ही बड़ी खबर है, आप देख सकते हो आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के लिए और सेविकाओं के लिए उनको अब मिलेगा जी पी एस लेस मोबाइल तीन हज़ार आठ सौ अठारह आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को। आप देख सकते हो जिले के आंगनबाड़ी केंद्र के सेविका को ग्यारह रजिस्टर रखने की बाध्यता समाप्त होगी। डिजिटल इंडिया का असर अब आंगनबाड़ी केंद्रों के मॉनिटरिंग में दिखेंगी। राष्ट्रीय पोषण अभियान के तहत जिले के सभी तीन हज़ार आठ सौ अठारह आंगनबाड़ी केंद्रों के सेविका को जी पी एस युक्त मोबाइल भी दिए जाएंगे और सभी आंगनबाड़ी सेविका को देने के लिए मोबाइल का इंस्टॉलेशन कार्य शुरू कर दिया गया है। और इसकी जानकारी देते हुए पोषण अभियान के राज्य सलाहकार बलिंद्र सिंह ने बताया कि आंगनबाड़ी केंद्रों के सेविकाओं के लिए नए सॉफ्टवेयर युक्त मोबाइल तैयार कर प्रशिक्षण के साथ इनको दे दिए जाएंगे। अब इससे रियल टाइम मॉनिटरिंग की जाएंगी। इससे अब आंगनबाड़ी केंद्र को विभिन्न तरह के रिकॉर्ड मेंटेन करने के लिए ग्यारह रजिस्टर रखने की झंझट से पूरी तरह से मुक्ति मिल जाएगी। अब मात्र एक रजिस्टर रखना होगा, वह भी सिर्फ स्टॉक मेंटेन करने के लिए। पहले दस रजिस्टरों में से जो भी काम होता था वह अब एक ऐप के माध्यम से होगा और यह सब I C T I R T M information communication technology real time monitoring के कारण संभव हो पा रहा है। तो फ्रेंड्स बहुत ही बड़ी खबर आप देख सकते हो कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं व सेविकाओं को दिया जाएगा मोबाइल, जी पी एस से लेस मोबाइल मिलेगा। और नेक्स्ट खबर आप देख सकते हो दोस्तों, मनाली में आशा वर्कर के लिए करे आवेदन। हिमाचल प्रदेश से दोस्तों ये खबर है कि नगर परिषद मनाली के वार्ड नंबर तीन, चार और पाँच के लिए आशा वर्कर का एक पद भरा जाएगा। इस पद के लिए पात्र महिला एक नवंबर तक कुल्लू स्थित मुख्य चिकित्सा अधिकारी अधिकारी कार्यालय में सादे कागज पर आवेदन कर सकती है। मुख्य अधिकारी चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर सुशील चंद्र शर्मा ने बताया कि आवेदन इन्हीं वार्ड की स्थायी निवासी होना अनिवार्य होगा और इसकी आयु पच्चीस से पैंतालीस वर्ष के बीच हो और वह कम से कम दसवीं पास या संचार व संवाद में निपुण होनी चाहिए। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो ये खबर मनाली से है, हिमाचल प्रदेश से, कि मनाली में आशा वर्कर के लिए करे आवेदन। और अगली खबर आप देख सकते हो कि एन एच एम के सहायक कार्यक्रम प्रबंधक और लेखापाल की सेवा समाप्ति का नोटिस हुआ है जारी। दोस्तों ये खबर आप देख सकते हो सतना से है कि आशा प्रोत्साहन राशि के भुगतान में राज्य स्वास्थ्य समिति के निर्देशों का पालन नहीं करना, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन जिला कार्यालय कार्यालय के लेखापाल नीरज गुप्ता और सहायक कार्यक्रम प्रबंधक संदेश शुक्ला को महंगा साबित हुआ है। मिशन संचालक एन एस एम ने तीन दिन के अंदर प्रोत्साहन राशि का भुगतान नहीं होने पर जिला लेखापाल और सहायक कार्यक्रम प्रबंधक को एक पक्षीय कार्रवाई करते हुए संविदा सेवा समाप्ति की चेतावनी भी दी है। और अगली खबर आप देखते हो, वीडियो के थंबनेल में लिखा गया था कि फ्रेंड्स की आंगनवाड़ी अब बदलेंगे प्री प्राइमरी स्कूल में तब्दील, यानी कि अब जो भी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका कार्यकर्ता है उनका मानदेय होगा सरकारी टीचर जितना। अब आंगनबाड़ी कार्यकर्ता है वह सहायिकाएं बनेंगी सरकारी टीचर्स। आप देख सकते हो ये खबर है पच्चीस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस कल शाम लगभग साढ़े आठ बजे की ये खबर है कि प्राइमरी स्कूल में तब्दील होने आंगनबाड़ी केंद्र तीन साल के बच्चों को मिलेगा प्रवेश। योगी सरकार उत्तर प्रदेश से दोस्तों ये खबर है कि गौरतलब है कि प्राथमिक स्कूलों में पहली कक्षा में पाँच साल के बच्चे को दाखिला मिलता है, वहीं इन प्राइमरी स्कूलों में तीन साल के बच्चों को दाखिला दिया जाएगा। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने लोकभवन में शुक्रवार को मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना के शुभारंभ के मौके पर कहा कि प्रदेश सरकार इस योजना के माध्यम से बेटियों के जन्म को प्रोत्साहन प्रोत्साहित करने और उन्हें आर्थिक सहायता देकर सशक्त बनाने का काम भी करेगी। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने शुक्रवार को कहा है कि प्रदेश की बेसिक शिक्षा परिषद के सभी स्कूलों के आंगनबाड़ी केंद्रों को प्री प्राइमरी स्कूलों के रूप में तब्दील किया जाएगा और इन प्राइमरी स्कूलों में तीन साल के बच्चों को दाखिला दिया जाएगा। उत्तर प्रदेश में व्यवस्था अगले सत्र से शुरू हो जाएगी। गौरतलब है कि प्राथमिक स्कूलों में पहली कक्षा में पाँच साल के बच्चे को दाखिला मिलता है, वहीं इन प्री प्राइमरी स्कूलों में तीन साल के बच्चे को दाखिला दिया जाएगा। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने लोकभवन में शुक्रवार को मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना के शुभारंभ के मौके पर कहा कि प्रदेश सरकार इस योजना के माध्यम से बेटियों के जन्म को प्रोत्साहित करेगी और उन्हें आर्थिक सहायता देकर सशक्त बनाने का काम भी करेगी। उन्होंने कहा है कि भारतीय परंपरा में नारी शक्ति का प्रतीक है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के जरिए देश में नारी सशक्तिकरण को बढ़ावा दे रहा है और इसे सशक्त करने के लिए मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना शुरू कर रहे हैं। योजना के तहत सरकार बालिका के जन्म के समय से लेकर इंटर में पहुंचने तक छह चरणों में पंद्रह हजार रुपये देगी और सरकार ने योजना के लिए चालू वित्त वर्ष के लिए बारह सौ करोड़ रुपए का बजट भी जारी कर दिया गया है। यानी दोस्तों इस योजना के द्वारा अब प्रत्येक बालिका को यानी कि जन्म से लेकर इंटर में पहुंचने तक छह चरणों में पंद्रह हजार रुपये सरकार देगी। और नेक्स्ट खबर आप देख सकते हो कि बी डी ओ ने आंगनबाड़ी केंद्र को जाना हाल। ये पच्चीस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस की फ्रेंड से खबर आप देख सकते हो। नियामताबाद चंदौली से खबर है कि विकासखंड के नई कोट गांव के निर्माणाधीन आंगनबाड़ी केंद्र की छत ढलाई के दिन ही गिरने के बाद विभाग चौकन्ना हो गया है। बी डी ओ रक्षिता सिंह ने शुक्रवार को आधा दर्जन गांवों के निर्माणाधीन आंगनबाड़ी केंद्र का निरीक्षण किया और निर्माण कार्य में अनियमितता पाए जाने पर कार्यदायी संस्थाओं पर नाराजगी व्यक्त की गई है और किसी प्रकार की लापरवाही नहीं बरतने की चेतावनी भी दी गई है।
और आगे लिखा हुआ है, बी डी ओ ब्लॉक स्तरीय टीम के साथ कलटेसर पहुंची और निर्माणाधीन आंगनबाड़ी केंद्र में चल रहे कार्य में मजदूरों के बाबत जानकारी ली और कार्य की प्रगति काफ़ी धीमी होने पर तेजी लाने का निर्देश भी दिया गया है। और अगली खबर आप देख सकते हो कि बी डी ओ की जांच में अनुपस्थित मिली आंगनबाड़ी सेविका। इधर दोस्तों देख सकते हो दैनिक भास्कर ऑनलाइन न्यूज़पेपर है, उसी के माध्यम से एक खबर मिली कि प्रखंड क्षेत्र के सुग्गी गांव स्थित मॉडल आंगनबाड़ी केंद्र को आसम आमस बी डी ओ रमेश कुमार सिंह ने वार्ड नंबर चौदह में स्थित आंगनबाड़ी केंद्र की जांच की और जांच के दौरान सेविका अनुपस्थित मिली है। बी डी ओ ने बताया कि तेईस बच्चे उपस्थित थे, जबकि सभी पंजी सही पाया गया। और बी डी ओ ने बताया कि आने वाले दिनों में और केंद्रों का निरीक्षण किया जाएगा और जांच के बाद क्षेत्र के अन्य केंद्रों में हड़कंप मच गया और जबकि प्रखंड क्षेत्र के अधिकतर आंगनबाड़ी केंद्रों में सी डी पी ओ की अनुपस्थिति का लाभ सेविका और सहायिका उठा रही है। और ये खबर आप देख सकते हो कि आंगनवाड़ी कार्यकर्ता व सहायिकाओं की मेरिट के आधार पर सूची होगी तैयार। दोस्तों बहुत ही बड़ी खबर आप देख सकते हो आगरा मालवा से है कि बाल विकास परियोजना बड़ौद के अंतर्गत आने वाले आंगनबाड़ी केंद्र पिपलिया माना, विनायका, बड़ौद और खेरिया के लिए आंगनबाड़ी कार्यकर्ता एवं आमलिया तथा बड़ौद के वार्ड क्रमांक छः तथा ग्यारह में सहायिका का चयन समिति द्वारा मेरिट सूची के आधार पर करने के बाद अंतिम सूची जारी की जाएंगी। और सार्थक ऐप के विरोध में आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं ने रैली निकालकर सौंपा एक ज्ञापन। दोस्तों बहुत ही बड़ी खबर आप देख सकते हो कि जिले में कर्मचारी की उपस्थिति के लिए लागू किए गए सार्थक ऐप का विरोध हो रहा है। कर्मचारी और आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं ने सार्थक ऐप के गुरुवार की दोपहर रैली निकालकर कर्मचारी संगठन के एक संयुक्त मोर्चा ने सड़क पर उतरकर प्रदर्शन किया और कलेक्टर को संयुक्त रूप से छह सूत्रीय ज्ञापन सौंपा गया है। सरकार ने कर्मचारी की अपने अपने कार्यालय में उपस्थित के लिए ऐप शुरू किया था, लेकिन इसके बावजूद कर्मचारी इसका विरोध कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स ये थी पूरी अपडेट आज की जो प्रमुख आंगनवाड़ी आशा वर्करों से जुड़ी मुख्य खबरों की अपडेट आपको इस वीडियो के माध्यम से मिली गई होगी। अगर फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को जल्द से जल्द लाइक कर दीजिएगा और लाइक करने के बाद इस वीडियो को अपने आंगनवाड़ी बहनों के साथ भी शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय Bharat। Thanks for you watching my video.